अच्छा बजी यह देख लो भई यहां पर मैं आपकी फाइल पहले ओपन कर लेता हूँ मिनारे पाकिस्तान वाली ठीक है सबसे पहले तो यह देख लो डायरेक यह फाइल है ठीक है ना मिनारे पाकिस्तान ठीक है ब्लेंडर की फाइल है मैंने इसको ओपन कर लिया अब यह ओपन हो गई यह दो को मेरे पास डायरेक आ रहा है ठीक है और ब्लेंडर का वर्डजन जो है मेरे पास वह है और कैसे मालूम करते हैं यार कुछ इसी तरीके से यहीं पर ही होता है स्प्लेश विंडो होती है ना एनिवेस मैं अभी दिखा देता हूँ अब यहां पर आगन ना एक चीज़ देखें यह चीज़ सेट नहीं हो रही है अब इसकी रूटेशन को मैं अभी सेट करता हूँ आप क्या करो जीरो के बराबर में जो पॉइंट का बटन होता है ना डॉट जिसे कहते हैं हम लोग डॉट दबाओ यह आएगा उसके बाद यह देखो यह देखो सबसेट हो गया ठीक है अब डॉट दुबारा दुबाँगा दुबारा उस मूड में धीर अब सारा मेरा सेट हो गया है आप मैं बड़ा करूँ इसको छोटा करूँ इसको डिटेल से देखूँ जो भी है वह मैं देख सकता हूँ अच्छा अब यही फाइल मैं अपने एक ब्लेंडर की अलग न्यू यह देखो न्यू खोली है इसमें लाता हूँ अब देखो यह ब्लेंडर की है न्यू सबसे पहले तो मैं इसको डिलीट करूँगा डिलीट करने के बाद यहां कोई एड ओन मुझे एक्टिव नहीं करना है एड ओन जो होता है ना वो तो चलो ठीक है माल लिया है तुमने के यहां से तुम एक्टिव करते हो और अगर तुम्हें इंपोर्ड एंड एंड एक्सपोर्ड का कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है यहां पर आकर ठीक है ना आपिवार कि अब इंपोर्ड त्रीक है न यहां पर आकर यह ओप्षिन यह स्लेक्ट कर लो जो जो मेरे स्लेक्टेड है ना सिर्फ वही आप स्लेक्ट करो त्रीक है ना जो जो मैं कर रहा हूं यह जो जो शो कर रहा हूं न यह सारे आपके स्लेक्टेड आपके सारे एक्टिव होने चाहिए इसको इधर केम आप अपना वीडियो को स्टॉप करो और सारे यह आप्शन को अब एक्टिव कर लो एक्टिव करने के बाद एक्सपोर्ट पर जाओ अच्छा एक्सपोर्ट पर भी तक्रीवन तक्रीवन मेरे खैल में वह ही है ठीक है ना अच्छा यह करने के बाद यहां पर आओ यह सेफ कर दो यह सेफ करने के बाद अब वो जो मॉडल लाना है ना वो यहां पर इमपोड में आपको कहीणई मिलेगा यह बात यहाद रखना इमपोड में आपको कहीणई मिलेगा वो मॉडल लाने के लिए हमेशा अपैन्ट में जाना पड़ता है यह रेको शिफ्ट एफ वन इसकी शौट की ए है यह करेंगे यहां से हम जाएंगे सीधा सीधा F में जो दो को मैं F में गया F में जाकर यह मैंने मिनारे पाकिस्तान blend की तुम्हारी वही वाली फाइल जो मैंने डाउनलोड की है उसको select किया append कर रहा हूँ append करने पे mesh का folder है mesh के folder में खाली slender है slender और इसको जैसे ही मैंने append किया यह आगया इस तरीके से अब यह जो आया है ना यह model इस तरीके से इसको क्या करना इसको थोड़ा सा select करके इसकी rotation के वो सारा कुछ इसका set कर लो simple सही है तो main option होता है ये ठीके और बाकी import में यहां पर तुमारा ये हो गया ये हो गया ये हो गया जो कुछ भी import करना है उसके लिए तुम मुझे अब बताओगे अपना system तो फिर मैं उसको check कर सकूँगा have a good time मैं अपने पेज पर या YouTube के चैनल पर अपलोड कर रहा हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना पेज को लाइक कर लेना और इसी तरह के से वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना थैंक्यू को सब्सक्राइब जाय सूझतक्त उत् sut झाल